बड़ा रविवार सूर्य को जल चढ़ाने वाले लोटे में डाल दें ये एक चीज, जन्मों के पितृदोष होंगे समाप्त, पितरों को मिलेगी मुक्ति, पितृ होंगे प्रसन्न। दोस्तों, हिंदू धर्म में पितृपक्ष का विशेष महत्व होता है। इस दौरान तिथि के अनुसार पितरों का श्राद्ध किया जाता है। पितृपक्ष का अंतिम दिन बेहद खास होता है। इसे सर्वपितृ अमावस्या के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यदि आप तिथि के अनुसार पितरों का श्राद्ध तर्पण या पिंडदान नहीं कर पाए हैं तो सर्वपितृ अमावस्या के दिन विधि विधान के साथ श्राद्ध कर्म अवश्य करें। इससे पितृ प्रसन्न होकर अपना आशीर्वाद देते हैं। हिंदू धर्म में सर्वपितृ अमावस्या का विशेष महत्व होता है। इसे पितृ विसर्जनी अमावस्या भी कहा जाता है। यह पितृपक्ष का आखिरी दिन होता है। इस दिन पितृ वापस पितृलोक को चले जाते हैं। इस दिन उन पितरों का भी श्राद्ध किया जाता है जिनकी मृत्यु तिथि ज्ञात नहीं होती। इस दिन पितरों का श्राद्ध करना अति आवश्यक है। कहते हैं कि जिन पितरों का श्राद्ध नहीं किया जाता, उन्हें कष्ट पहुंचता है और वह अपने परिजनों से नाराज हो जाते हैं, जिससे पितृदोष लगता है। इस दिन पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी के साथ ही भगवान सूर्य का पूजन विशेष रूप से किया जाता है। सर्वपितृ अमावस्या के दिन सूर्यदेव को अर्घ देने का विशेष विधान है। कहते हैं कि इस दिन सूर्यदेव को विशेष विधि से जल चढ़ाने से सूर्यदेव की कृपा से पितृ तृप्त हो जाते हैं। दोस्तों, इस बार खास बात तो यह कि इस बार पितृ अमावस्या रविवार के दिन पड़ रही है और रविवार सूर्य का दिन है। पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आपको इस बार की सर्व पितृ अमावस्या के दिन आपको एक विशेष उपाय जरूर करें, जिससे आपके पितृ होंगे प्रसन्न और अपना पूर्ण आशीर्वाद देंगे। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार भगवान सूर्य की किरणों से ही पितरों को भोजन, अन्न, जल प्राप्त होता है। इसलिए पितरों का श्राद्ध तर्पण पिंडदान सुबह ग्यारह बजे से दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बीच किया जाता है, क्योंकि इस समय सूर्य की किरणें सीधे पृथ्वी पर पड़ती है। इसलिए पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए भगवान सूर्य नारायण का पूजन करना अति आवश्यक है। दोस्तों, इस बार की सर्वपितृ अमावस्या तो 25 सितंबर दिन रविवार को है और रविवार का दिन भी भगवान सूर्य को समर्पित होता है। इसीलिए इस बार की सर्वपितृ अमावस्या का महत्व कई गुना अधिक बढ़ गया है। साथ ही इस दिन बुद्धादित्य का योग बन रहा है और त्रिकोण योग भी बन रहा है। सर्वार्थ सिद्ध योग, साथ ही अमृत सिद्ध योग भी बन रहा है। साथ ही उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र भी है। इन अद्भुत संयोग में भगवान सूर्य को इस खास विधि से जल अर्पित करने से भगवान सूर्य की विशेष कृपा प्राप्त होती है। भगवान सूर्य की कृपा से पितृदोष दूर होता है। साथ ही सभी ग्रह बाधाएं भी दूर होते हैं। साथ ही पितृ भी प्रसन्न होते हैं।
और जाने अनजाने से अगर कोई गलती भी होती है पूरे पूरे पितृपक्ष के दौरान तो वह भी पितृदेव यानी आप पर कृपा बरसा कर उस दोष को दूर कर देते हैं, उस गलतियों को भी क्षमा कर देते हैं। इसलिए इस बार की सर्व पितृ आवश्यक दिन आप सूर्यदेव को आप इस विधि से जल ज़रूर चढ़ाएँ। जाने अनजाने से पहले भरपूर आशीर्वाद देते हैं, यानी कि जाने से पहले आपको पूर्ण आशीर्वाद देते हैं, जिससे जन्मों जन्मों के पितृदोष भी दूर हो जाते हैं। पितरों की आत्मा की तृप्ति मिलती है और शांति प्राप्त होती है, जिससे पितृ प्रसन्न होकर वापस पितृलोक को चले जाते हैं और पितृदोष दूर हो जाता है। इसलिए इस अद्भुत संयोग में आई सर्व पितृ अमावस्या पर शास्त्रों में बताए गए इस खास विधि से भगवान सूर्य को अर्घ अवश्य ही दें। भगवान सूर्य को अर्घ देने के लिए सर्व पितृ अमावस्या पर सुबह जल्दी उठकर स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पुरुषों को यह उपाय बिना सिले हुए कपड़े पहनकर करना चाहिए, यानी कि उपाय करते समय पैंट, जीन्स वगैरह न पहने, धोती पहनकर, अंगोछा पहनकर ये उपाय यानी आपको करना है। और स्नान करने के पश्चात अब यानी नहाने के बाद आप धोती और अंगोछा पहनकर, स्वच्छ वस्त्र पहनकर फिर आप एक लोटा ले लें। दोस्तों ध्यान रखें कि इस उपाय को करते समय लोहे के या फिर प्लास्टिक का कांच के बर्तन का इस्तेमाल ना करें। इस उपाय को करते समय आप पीतल का या स्टील का लोटा ले सकते हैं। फिर आप इस लोटे में शुद्ध जल भरें, जल में थोड़े से कच्चे दूध डाल दें, फिर इसमें थोड़े से काले तिल डाल दें और थोड़े से चावल डाल दें। दोस्तों सर्वपितृ अमावस्या के दिन सूर्य को जल देने वाले लोटे में काले तिल जरूर डाल दें, क्योंकि दोस्तों काला तिल से अगर ये उपाय करते हैं तो आपके पितृ भी संतुष्ट हो जाएंगे और भगवान सूर्य की भी कृपा बरसेगी। तो आपको जल वाले लोटे में एक चुटकी काला तिल और एक चुटकी चावल डाल दें और आप एक चम्मच दूध भी डाल दें। गाय का दूध गाय का दूध मिले तो सोने पे सुहागा। फिर आप ये तीनों वस्तु जल वाले लोटे में डाल के और आप यानी कि दक्षिणमुखी होकर, अगर आप पितृदेवों को देंगे तो दक्षिणमुखी होकर और सर्व सर्वप्रथम पहले तो आपको सूर्य को देना है। तो आप ये जल वाला लोटा जो है सूर्यदेव यानी मुख आपका पूर्व दिशा की ओर करके सूर्यदेव को यह जल दे दें और उनसे अपनी प्रार्थना बोलें और आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करें और अपनी विशेष मनोकामना बोलें। और आप जहाँ पर आपने जल छोड़ा है वहीं पर आप यानी कि आपके लोटे में जो चावल और काले तिल बच गए होंगे, चूँकि ये बजनी होता है तो अंदर होगा, तो आप उसे हाथों से निकाल कर उसी जगह पर जहाँ पर आपने जल यानी डाला है वहीं पर आपको काले तिल और ये चावल डाल देने हैं। और दोस्तों सूर्य को प्रणाम करें और पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए आप उनसे क्षमा याचना करें और उनसे आशीर्वाद मांगें और ओम सूर्याय नमः, ओम पितृदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करें। तो पहला लोटा आप यानी कि एक लोटा सूर्यदेव को जल देंगे, फिर दूसरा लोटा फिर शुद्ध जल भर लें और दक्षिणमुखी होकर आप यानी कि अपने पितरों को भी एक लोटा जल ज़रूर दें, लेकिन काले तिल डाल कर दें। दोस्तों, इस प्रकार से पूरे विधि विधान से अगर सूर्यदेव को जल देते हैं तो सूर्यदेव की कृपा बरसेगी। लेकिन दोस्तों, सूर्य उदय के समय यानी कि सर्वप्रथम आप सोकर उठें और आप ब्रह्म मुहूर्त में उठें और आप नहा धोकर जब सूर्य उदय हो रहे हो, तभी आपको एक लोटा जल शुद्ध लेकर काले तिल डाल के थोड़ा सा दूध और चावल डाल के सूर्यदेव को जल अर्घ दे दें तो विशेष लाभकारी होगा। आपके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाएँगे, सभी विपदाएँ दूर हो जाएँगी। दोस्तों, इस दिन सूर्य की उपासना करने का विशेष महत्व है। सूर्य की उपासना करने से पितृदेव प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, इस दिन अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की नौकरी, व्यापार, वैवाहिक जीवन या संतान या किसी प्रकार की बाधाएँ चल रही है तो आपको कुछ डालें या ना डालें, एक लोटा शुद्ध जल उसमें काले तिल डाल के भी आप सूर्यदेव को दे दे जल तो सारी मनोकामनाएँ पूर्ण होंगी। या फिर आप अगर आपके घर में तंत्र मंत्र की बाधाएँ परेशान कर रही है, किसी प्रकार की कोई ग्रह बाधाएँ परेशान कर रही है तो आप एक ग्यारह लाल मिर्च के दाने जल वाले लोटे में डाल के सूर्यदेव को दे दे तो आपके घर में निगेटिविटी या नकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश कभी नहीं करेंगी, सुख शांति हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों, अगर चाहें तो आप लाल पुष्प यानी कि जल देने वाले लोटे में लाल पुष्प डाल दें। लाल लाल पुष्प अगर नहीं है तो थोड़ा सा सिंदूर भी डाल के और उसमें फिर काले तिल भी डाल दें और साथ में आप सूर्यदेव को जल दे दें तो सूर्यदेव की कृपा बरसेगी। तो इस प्रकार से सूर्यदेव को इस विधि से जल दें और अपनी मनोकामना पूर्ण करें। पितृदोष से मुक्ति पाएँ, जन्मों जन्मों के पितृदोष होंगे खत्म और आपके ऊपर पितृदेव होंगे प्रसन्न। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय सूर्यदेवाय, जय पितृदेवाय।